बाकी helping hands, balling coach हो गया, fielding coach हो गया या जितने भी दूसरा setup होता है, वो helping hand होता है और इंशालला कोशिच करेंगे कि मिजबा को जितनी भी support और help कर सकें तरके पाकिस्तान की team बेतर हो और इंशालला आगे चलेंगे गार्फाई जाहिर है, पहले head coach और आप इस तरह आपका फूरी बिल्कुल नीचे, बॉलिंग coach है, ये क्या surprising किस तरह है, क्या हुआ गया, क्या आप समझते हैं कि आप पहले भी bowling coach के लिए आपका product है, as a baller क्योंकि आपकी पूरी दुनिया में ठागती है, आप समझते हैं कि अब ने ये फैसला पहले गलत था या अब सही है, मेरे लिए दोनों फैसले ठीक थे, अब प्रॉबबली मैं ये फैसला है, इसलिए किया था, कर मेभी, I wasn't ready, मैं इस तरह तियार नहीं था, mentally नहीं तियार था, to get back in the setup, so I think मेरे लिए बेतर था, to come down, and of course, जब मिजबा के सा I think मेरे chemistry भी काफी मिलती है, I have got a very good understanding with him, so I think ये भी काफी help करेगी इंशाला, future में आगे जाने वालों में, वाकि जहां तक बात रही कि, you know, नीचे आना, demotion में आना, ये सिरफ एक myth है, कि आप उपर जाते हो, ये नीचे जाते हो, हमारा सब का मकसद ये है कि Pakistan टीम किस तरीक कोच होना, I don't think that really इतना बड़ा को matter है, so if I can help those lot of youngsters, जो कि मुझे बहुत excited कर रहे हैं, को दो-तीन youngsters जो pipeline में हैं, जो बहुत अच्छे हैं, जो इंशाला, आप देखेंगे के very near future, वो और भी आएंगे, so I think that's an exciting time. I don't think it's fair कि इस ताम को नाम बताया है. आपकार भाई, कल उस्मान शन्वारी ने press conference की थी, और उन्होंने का था कि अजर मैमूद की coaching पर स्वारिया निशान कड़े किये, और उन्होंने का था कि उनको सिर्फ T20 की coaching आती जब कि वागार भाई, तीनों format की coaching बेतरीन तरीके से जानते हैं, तो आपके मताबिक आप ब बहुत अच्छा काम किया है, तीन साल पाकिस्तान टीम के साथ रहे है, चैंबिन्स ट्रोफी भी जितवाई है, डॉंट फोगेट एट, तो आपके मेरा निख्याल के मेरा बनता है कि मैं उस पर कोई भी कॉमेंट दूँ, आप मेरी नजर में अजर को देखा जाए, तो इस पाकिस्तान में पाकिस्तान पर काम करेंगे या मिकी आर्थर क्यों मैं भी तो अस्ट्रेल ही रहता हूं, अगर मुझे जरूरत पड़ेगी तो मैं जरूर जाओंगा एस्ट्रेलिया, लेकिन अफकोर्स कोशिश करेंगे कि अधर 19, 16 मैं वापस पाकिस्तान मूव होने के अगर डिमेस्टिक रिकेट जिस तरह मैंने लुका है कि श्रिंक होई है, देखने पड़ेंगे और 16, 19 जूनियर लेवल पर इंशाला बूल वर्क पगएदर मतारी तीन वर्स पहले की बाता है, अधर हमें टाइम भी जाद है, तारीख भी जाद है जब आप ड़े लिज्टिटिट हो कि अपने आप नवर्क अटाफिश एम आपके पढ़ार के बार इन्व परोल्स के अब आपने तो कुछ बदल नहीं है, तो आप नहीं तो तो आप बदल जाती है, मेरा मतलब है, हफते में बदल जाती है, यह तो तीन साल की बात कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़े बदली है, फॉर्मेट बदला है, जैसे आपने खुली का, डिमेस्टिक स्ट्रक्चर चेंज हुआ है, नए लोग आए है, नए अब सेट अप आया है, नए ति की टीम और पाकिस्तान की बालिंग लाइन आप बेतर से बेतर परफॉर्म करें और आगे जाए, परदी, शुष्छ सब्सक्र पर लेट करके है, आपने रिपोर्ट के मगए दोजार सोला में, साथ आपने का था आपने सारे कांट्रिश्य सवाल आजी करने हैं, चले करने है आपने का पाकिस्तान टीम से दूर रखा जाएं, साथ ही वो अभी भी उनको और तलब कर लिए गए, दूसरा आइए बता दें, कि आप साथ कमेंटरी का आपका क्या मुस्तविर होगा, और तीसरा सारी एट करने हैं, चोटा सारी, सेरे लंका के सीनर प्लेर्स नहीं आरें, सीनर प्लेर्स नहीं आरें सेरे लंका के तू क्या करेंगें? इसको खेलना चाहिए, and within the discipline rules, I think he's got to stay, उनको उसके parameters के बीच में रहना पड़ेगा, तो वो चाहिए, एहमद है, उमर है, कोई भी है, I think सब के लिए वो एक ही होना चाहिए. कोमेंटरी का क्या है, कोमेंटरी तो always there, कोमेंटरी का future तो इसके बाद भी हो सकता है, पिर कभी कर लेंग कोईशू नहीं. आप वसीम या आके इनका 15 से 20 साल के दल्लान कहिए रहे हैं, मुहमद आमिर 27 साल के उमर में 10 क्रिकट चोड़ गया है, आप ने लॉंग पार्मिट चोड़ दिया है, तो आप जस इनकी मैश की हिकम अदमी में मद्द करेंगी है, जो पाकिस्तानी बोलर्स ना देखें, और पार्मिट के बाद को सुपर स्टार बें यह मिला फास्ट बोलिंग में, जो हम डिकलाइं की तरफ जाते जा रहे हैं, यह भी आपके लिए प्क्रिकर इन लम्मा है, इन चीजों को देखना पड़ेगा? कुछ लड़कों से, क्योंके शुए बक्तर के बाद भी आया है, उमर गुल को, डॉंट फगेट उमर गुल, उमर गुल ने काफी परफॉर्म किया, अभी जो अभी भी खेल रहे हैं, यह भी लड़के बहुत अच्छे हैं, बाकि जहां तक इनका फॉर्मेट छोडने की बा कि बाद के बाद बुबंग को शहाद अपना पाफ खेल नहीं तो आप इस जीज को मैंड में रखेंगे, इस प्लाडी अपना पर लंबा रखें, जिसमें आपको इंजरी वी प्रवेंट की जाए, क्योंकि गर्मिव में बीच होते हैं, क्रिकट जादा भी है, और लीग्स क्रिकेट कहलते हैं, तो साहरे को, I think PCB ने भी इसको काफी नजर में रखा हुआ है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, it's unfortunate कि उन्होंने दोनोंने डिसाइड किया है कि उन्होंने जल्दी टेस्ट मैच किया है, but there is a lot of talent in Pakistan, I don't really see कि कलको को और उठेगा and he will take up. पकारवी, अपने बनाया है कि आपके chemistry का भी अच्छियर ने कि दो डिफिर्ट स्कूल अगट है, आपका डिफिर्ट स्कूल अगट है, आपका डिफिर्ट है मिस्वा के डिफिर्ट स्कूल अगट है, how are you gonna find a family job between working, apsaad में काम देगें? मेरा जो रोल है वो बड़ा सिंपल है, डिफाइन है, मेरा रोल है क्योंकि मैंने दोनों रोल किये हुए हैं, पाकिस्तान के साथ, as a head coach also, as a balling coach also, so मुझे idea है, पता है, icing on the cake यह है कि मुझे मिस्वा का भी पता है, कि मिस्वा का mindset कैसा है, क्योंकि जितनी मैंने कोचिंग भी किया, वो मेरे मिस्वा के साथ ही, तो of course, there is, you know, difference तो होते हैं, चीजों के सोचने का तरीका different होता है, लेकिन जब पीसीबी ने मिस्वा को यह opportunity दी है, तो I think it's our job, our responsibility, to back him and support him, क्योंकि we all know that he is a very honest man, he is very passionate about the game, and I am 100% sure, मुझे पूरी यकीन है, पूरी अमीद है, कि जिस तरह का मिस्वा का mindset है, change होते हुए, जैसे उन्होंने का ने का ने का, कि हफते में तीन, हफते तीन साल में, अभी इम्रान ने का, तो चीज़े चेंज हो जाती है, तो इंशालला, you know, we will work together, और जहां तक support की बात है, या chemistry की बात है, तो मिस्वा को जितनी support या, जितनी help की जरूरत होएगी, जितनी वो डिमांड करेगा उती ही दें, पूरता के target होते हैं, short term और long term, आप लिए किस तरह के सेट की हैं और किस तरह के लिए हैं? देखे, short term तो of course, मैचों को जीता भी जाए, early on, confidence बिल्ड किया जो, फिर दूसरा ही है कि जैसे youngsters हैं जिन में अभी उसनान के साथ में थोड़ा काम कर रहा था, उसनान है, raw है, under 19 में लड़के हैं, नसीम शाह एक very good talent है, very very good talent, and I'm sure वो भी इसका भी bright future है, और फिर हम आपस experience में, आमेर है, वहाब है, शन्वारी है, शन्वारी है, शन्वारी is doing really well, so I think, इनको long term में उनको देखा जाएगा, यो यंग्सर्स हैं, और अच्छी बात यह है कि जतने लड़के भी बुलाए गए हैं, क्योंकिए domestic cricket श्रिंक हुई है, तो बहुत सारे miss out जन्होंने किया है, उनको यहां बुलाके उनको भी देखा जा रहा है, उनके साथ भी थोड़ा काम करेंगे, तो जो टैलेंट दिखेगा इंशालला उनको सप्लाइ करेंगे इंटरनेशनल को. नो डाउट पैसला है, जो एस्ट्रीम के पतान है, कोई जो चेर्मेन का स्वाब दीख प्यार है, क्या आप समझे कि सफ्राद को टेस्ट के पतान पर करार करेंगे, जो प्लेयर वाजे किया कि वो ठीक है, टी-ट्वांट्री और बंट्री पार्मेंटली निकोल लिम्न देने चाहा है? जैसे आप निकार ना कि ये उनका डिसिजन है, हाँ मैं परसनल अपना अपिनियन जरूर दे सकता हूं, मेरे ख्याल में सरफराद अभी भी एक्सपीरियंस है, काफी एक्सपीरियंस है, मुझे ऐसा लगता है कि उनको पाकिस्तान टीम को जरूरत है, और उनको होना चाहिए, शौटर वर्जर में तो डेफिनेटली होना चाहिए, आगे एक देन अगें इट कमस तो देशिए में जरूरत है। अच्छे वकार, एक सीज़ भी एक चीज़ भी वकार, आप दुनिया के अजीम बहीं खास बॉलर्स में से एक्षिए, इस वक्त पाकिस्तान में आमिर और वहाफ के के अच्छेव से बाहर जाने के बाद आपका चाहिए, अभी देखना पड़ेगा, अभी तो मेरा तीसरा दिन है तो थोड़ा मुश्कल सवाल है जवाब देना, लेकिन यह है कि आफकोस पाइप लाइन में बॉलर्स हैं, अभी भी नजर रखेंगे के उन में कौन-कौन से लड़के ऐसे हैं, जैसे मैं दो नाम अभी दी हैं, स्नैन, नसीम शाह, यह ऐसे लड़के हैं के जो मोस्स लाइकली इन नेक्स फ्यू मन्स यह भी यह यह भी आइंगे, तो इसी तरह स्पिनर्स को भी देखेंगे, मैंने तो एक मैच अभी तक देखा है, मुझे आज साच कोई उतना अट्रेक्टिव बॉलर नहीं लगा लेकिन अवकोर्स आगे जब क्रिकेट चलेगी तो ओफुली देखेंगा श्में आपस्ति यह नहीं लीग होगा अ चले बॉलर निलीग कों को अपड़ी आज इन अग्सकैन वी खाटी के इसके बाद धुले को इसके नहीं यह लागा लेक्टिव आज़गें करें आपocre Kennel है पोज मेरे जळिए के शोचना का और अर। अरे करेंगागा फे हाइगा व्हूर कर देखू नहीं करेंगा है वर्लवाइड यह एक्ष्परिम्ट है पहले करेकर एक कैल अर। मेरे हैं बखेन कर अजैने किला मिस यह जहेँ कितर क्रिक्ट है तो मुझे उमीद है कि यह कर देगा in an experiment and in an experiment aum overall देखें तो सारे expériment हो रहे हैं कि हमने domestic cricket को shrink किया डिपार्टमेंटल कुछ़िए को हम किया यूरे खोता को बड़े हैं तो यह थोड़ा सा experimental है लेकिन यह